हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है homemade recipe में। तो दोस्तों, आज मैं आपसे पनीर की सब्ज़ी बनाने की रेसिपी शेयर करूंगी। बहुत ही आसान तरीके से बनेगी, लेकिन खाने में ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगेगी। एक बार इस तरीके से आप पनीर की सब्ज़ी ज़रूर बनाना, आपको बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम पनीर लिया है, जिनको मैंने छोटे-छोटे क्यूब में काट लिया है। तो यहाँ पर हम गैस पर एक पैन रखेंगे, जिसमें दो चम्मच ऑयल डालेंगे और पनीर के सारे पीस इसमें हम एक-एक करके रख देंगे। पनीर को हम हल्का सा फ्राई करेंगे, थोड़ा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए इतना हम इसको फ्राई करेंगे। तो ये देखिए, इस तरीके से हल्का सा ब्राउन कलर हो जाए तो दोनों तरफ हम पनीर को इस तरीके से फ्राई कर लेंगे। और जब दोनों तरफ अच्छा सा गोल्डन कलर आ जाएगा तब हम इनको बाहर निकाल लेंगे। तो जब हम पनीर को ऑयल में इस तरीके से हल्का सा फ्राई कर लेते हैं तो ये सब्जी में दिखने में भी अच्छे लगते हैं और खाने में भी बहुत टेस्टी लगते हैं। अब हम इनको बाहर निकाल लेते हैं। दूसरी तरफ एक बर्तन में मैंने गर्म पानी रखा है, इसमें हम फ्राई किए हुए पनीर डाल देंगे। इससे पनीर सिकुड़ेगा नहीं बल्कि फूला फूला और नरम रहेगा। तो आप पनीर को इस तरीके से फ्राई करके गर्म पानी में रख देना। दूसरी तरफ गैस पर हम कढ़ाई रखेंगे और तीन बड़े चम्मच ऑयल डालेंगे। ऑयल को हल्का गर्म होने देंगे। यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज को बड़ा-बड़ा काट लिया है। प्याज को हम हल्का सा ऑयल में फ्राई करेंगे, थोड़े से नरम हो जाए तब हम इसमें दूसरी चीज़ें डालेंगे। अब हम इसमें दस पंद्रह लहसुन की कली डालेंगे, दो इंच अदरक का टुकड़ा डालेंगे और दो मीडियम साइज़ के कटे हुए टमाटर डालेंगे। अब हम इसमें स्वाद अनुसार नमक डालेंगे ताकि टमाटर जल्दी से गलने लग जाए। इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। गैस की फ्लेम हमें मीडियम रखना है। ऑयल में इस तरीके से टमाटर, प्याज, लहसुन, अदरक को फ्राई करने से मसाला जल्दी सीज जाता है और ग्रेवी को सीजने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और ग्रेवी टेस्टी भी लगती है। तो जब यहाँ पर टमाटर आधे से ज़्यादा गलने लग जाए, यहाँ पर ये चिपकने लग गए हैं, तो अब हम इसको बाहर निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए साइड में रख देंगे। तो यहाँ पर मैंने टमाटर, प्याज और लहसुन को निकाल लिया है। अब उसी कढ़ाई में हम दो चम्मच ऑयल और डालेंगे। ऑयल को अच्छा गर्म होने देंगे। अब हम इसमें एक तेज पत्ता, एक दालचीनी का टुकड़ा, एक बड़ी इलायची डालेंगे, तीन चार लौंग डालेंगे, पाँच छः काली मिर्च डालेंगे, एक टेबल स्पून जीरा डालेंगे। इन सबको ऑयल में अच्छे से फ्राई करेंगे। जब खड़े मसाले थोड़े फ्राई हो जाए अच्छे से, तब हम इसमें आधी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च डालेंगे ताकि हमारी सब्जी में थोड़ा अच्छा कलर आ जाए। आधी चम्मच हम इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे। अब हम यहाँ पर कुछ सेकंड के लिए चम्मच से मिक्स करेंगे। अब हम यहाँ पर अदरक, लहसुन, प्याज और टमाटर को मैंने ठंडा करके पेस्ट बना लिया था, वो डालेंगे। पेस्ट को मसाले में अच्छे से मिक्स कर देंगे।
अब हम इसमें आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे, दो टेबल स्पून धनिया पाउडर डालेंगे। इन सबको अच्छे से मिक्स करेंगे। गैस की फ्लेम हमें यहाँ पर मीडियम रखना है। मीडियम फ्लेम पर ही इस मसाले को सिजाना है। यहाँ पर अभी मसाला नीचे चेटने लग गया है, इसलिए हम थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो मैंने जिसमें मसाला पीसा था उसी में मैंने आधा कप पानी डाला है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा पानी डालकर मसाले को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इस मसाले को ढककर हम तकरीबन 10 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर सीजने देंगे ताकि इसमें से पानी हट जाए और ऑयल छोड़ने लग जाए मसाला। और 10 मिनट के बाद में ये देखो ऑयल छूटने लग गया है, लेकिन अभी भी मसाले को थोड़ा सिजाना बाकी है। तो यहाँ पर हम कुछ पिसे मसाले डालेंगे, जिसमें मैंने आधी चम्मच भुना हुआ जीरे का पाउडर डाला है, एक टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर डालेंगे। आप चाहो तो यहाँ पे कसूरी मेथी भी डाल सकते हो, यहाँ पर मैंने स्किप करी है। स्वाद अनुसार नमक डालेंगे, तो नमक हम कम ही डालेंगे क्योंकि नमक हम पहले भी डाल चुके हैं। तो यहाँ पर हम चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देंगे और ढक कर फिर से हम सात आठ मिनट के लिए इसको सीजने देंगे। और सात आठ मिनट के बाद में मसाला हमारा पूरी तरीके से अच्छे से सीज गया है, एकदम ऑयल छोड़ने लग गया है। तो अब हम इसमें थोड़ा सा पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैं एक गिलास भरकर पानी डाल रही हूँ। चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देंगे। अगर आप थोड़ी सी सूखी सब्जी खाना पसंद करते हो तो ज़्यादा पानी बिल्कुल मत डालना। वैसे यहाँ पर एक गिलास पानी बिल्कुल परफेक्ट है। और जब हमारी ग्रेवी इस तरीके से उबल जाए तब हम पनीर डाल देंगे इसमें। पनीर को ग्रेवी में अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो दोस्तों आप चाहो तो यहाँ पर फ्रेश क्रीम भी डाल सकते हो, उससे भी सब्जी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। साथ में मैं हरा धनिया डाल रही हूँ। और अब हम यहाँ पर एक बटर की टिकिया डालेंगे, इससे हमारे पनीर की सब्जी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब हम यहाँ पर, मैंने यहाँ पर एक पनीर के क्यूब को ग्रेट कर लिया था, वो डाल देंगे। तो ये ऑप्शनल है फ्रेंड्स, अगर आप चाहो तो इस तरीके से एक पनीर के क्यूब को, पीस को ग्रेट करके भी डाल सकते हो, उससे पनीर की ग्रेवी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो अब हम इसको ढक कर 10 मिनट के लिए हाई फ्लेम पर सीजने देंगे। और 10 मिनट के बाद में यहाँ पर पनीर की सब्जी बनकर तैयार हो गई है। ग्रेवी की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ठीक है, न ज़्यादा पतली है और न ज़्यादा गाढ़ी है। तो दोस्तों आई होप आपको ये पनीर की सब्ज़ी बनाने का तरीका पसंद आया होगा। एक बार आप लोग इस तरीके से पनीर की सब्ज़ी ज़रूर बनाना, आपको बहुत पसंद आएगा। तो इसे आप रोटी, पराठा, चावल के साथ में खाना बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो दोस्तों अगर आपको हमारी आज की रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक करना, कमेंट्स करके ज़रूर बताना आपको ये रेसिपी कैसी लगी है और चैनल को सपोर्ट करना बिल्कुल मत भूलना। फिर मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye and thank you for watching this recipe.